हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है drktv पर। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर कन्हैया, सेक्सोलॉजिस्ट, बीकानेर, राजस्थान से। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं कि जो पेनिस डॉपलर की जो जांच होती है वो जांच किस अवस्था में की जाती है, मतलब लिंग का जो डॉपलर वाला टेस्ट है वो क्यों किया जाता है, कब किया जाता है, इसके ऊपर पूरा का पूरा जो प्रोसेस है मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं। इसको बहुत अच्छे से समझिएगा, बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करिएगा। दोस्तों, अक्सर कई लोगों के साथ में ये शिकायत होती है कि सर हमारे पेनिस के अंदर या तो इरेक्शन आता नहीं है, या फिर इरेक्शन जब आ जाता है तो आने के बाद में बहुत जल्दी डाउन हो जाता है, या फिर जैसी सेक्सुअल एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे होते हैं तो उस समय जो लिंग का इरेक्शन है वो कम हो जाता है, वो उतना नहीं रह पाता। तो ऐसी जब शिकायत होती है, जब इरेक्शन या तो आए ना, या इरेक्शन जब डाउन हो जाए, या फिर थोड़ा सेक्सुअल एक्टिविटी स्टार्ट होने के बाद में डाउन हो जाता है, तो ये जो प्रॉब्लम क्रिएट होती है, ये प्रॉब्लम इसलिए क्रिएट होती है क्योंकि जो लिंग होता है वो लिंग एक पाइप जैसी स्ट्रक्चर होता है, इसके अंदर खून के पाइप होते हैं, जैसे हमारे घर के अंदर पानी के पाइप होते हैं, और इन खून के पाइप के अंदर अगर खून का प्रेशर बराबर बना रहे, अगर प्रेशर पूरा बना रहता है, जैसे ब्लड इसके अंदर एंटर होता है यहां से और यहां से गेट जो होते हैं ये गेट बंद हो जाते हैं, और जैसे ही गेट बंद हो जाते हैं तो ब्लड है वो पूरे प्रेशर के साथ में इन पाइप्स के अंदर रहता है, और जब ब्लड पूरे प्रेशर के साथ में इन पाइप के अंदर होता है तो इन पाइप का जो प्रेशर है वो बहुत अच्छा होता है। प्रेशर बहुत अच्छा होता है तो लिंग का जो तनाव है वो भी बहुत बढ़िया आता है, सख्तनेस आती है उसमें, टाइटनेस आती है, और ये जो टाइटनेस है ये लंबे टाइम तक बनी रहती है, मतलब इससे आपका जो सेक्सुअल एक्सपीरियंस है वो बहुत ही बढ़िया होता है, बहुत ही उम्दा आपका सेक्सुअल एक्सपीरियंस होता है। तो यहां पर एक मिस्टेक कई बार हो जाती है कि एक मिस्टेक क्या होती है कि ये जो ब्लड है या तो पूरा प्रॉपर इसमें एंटर नहीं हो पा रहा, या फिर एंटर होने के बाद में जल्दी क्या कर जाता है, लीक कर जाता है। जब जल्दी लीक कर जाएगा तो ऑब्वियस है कि अगर ब्लड पूरा एंटर नहीं होगा तो प्रेशर पूरा नहीं आएगा, और प्रेशर पूरा नहीं आएगा तो फिर तनाव भी पूरा नहीं आएगा, और जब तनाव पूरा नहीं आएगा, टाइटनेस पूरी नहीं आएगी, तो सेक्स का मजा भी नहीं आएगा, जो संभोग है उसका आनंद भी नहीं आएगा। या फिर ब्लड जल्दी बाहर निकल जा रहा है तब भी ये टाइटनेस क्या हो जाती है, इसकी कम हो जाती है, उसके कारण भी अच्छा सेक्सुअल एक्सपीरियंस क्रिएट नहीं हो पाता। तो कई सारे जो लोग होते हैं वो कहते हैं कि सर हमारे बाकी सब कुछ नॉर्मल है, मतलब मेरे को कोई थायराइड की शिकायत नहीं है, मेरे को सर कोई, आ, शुगर की शिकायत नहीं है, वो भी मेरा नॉर्मल है, टेस्टोस्टेरोन भी सर नॉर्मल है, या मेरा सर स्ट्रेस लेवल भी कुछ है नहीं ऐसा, सब कुछ मेरा सब कुछ नॉर्मल है। अच्छा, ये सब कुछ नॉर्मल है तो उस दरमियान फिर पेनिस के डॉपलर की जांच की जाती है कि कहीं अंदर ब्लड फ्लो के अंदर तो गड़बड़ नहीं है, तो उस स्थिति में यहां पर पेनिस डॉपलर किया जाता है। इसकी जो जांच है पेनिस की यूएसजी की जाती है, डॉपलर वे में की जाती है, और उससे ये पता लगाया जाता है कि अंदर का जो ये ब्लड का जो फ्लो है, ये फ्लो में तो कोई गड़बड़ नहीं है। तो उस स्थिति में क्या किया जाता है, पेनिस डॉपलर टेस्ट किया जाता है, ये जानने के लिए कि यहाँ पर ब्लड के फ्लो के अंदर दिक्कत कहाँ आ रही है, प्रॉपर तनाव क्यों नहीं आ रहा, तनाव क्यों मेंटेन नहीं हो रहा, जल्दी ढीलापन क्यों आ जाता है, इस कारण को जानने के लिए यहाँ पर क्या किया जाता है, डॉपलर टेस्ट किया जाता है, जो हमें यह बताता है कि ये फलाना दिक्कत है जिसकी वजह से पेनिस के अंदर प्रॉपर तनाव नहीं आ रहा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे YouTube channel sexologist Drktv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों हम लोगों ने सेक्स से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है, चाहे वो erectiledysfunction की प्रॉब्लम हो, चाहे वो प्रीमेच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम हो, या फिर सेक्स डिजायर कम होने की प्रॉब्लम हो, इन सारी प्रॉब्लम्स को किस तरह से हम डील करें, कैसे हम इनको परमानेंटली हटाने के लिए क्या हम करें, इसके ऊपर हमने एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का एक पूरा कोर्स, सेक्स थेरेपी का एक कोर्स लॉन्च किया है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसको आप लर्न करके, जिससे आप सीख के अपनी जितनी भी सेक्सुअल प्रॉब्लम्स हैं उन सारी प्रॉब्लम से परमानेंटली पीछा छुड़ाने में बहुत अच्छे से मदद ले सकते हैं, हेल्प ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।